दोस्तों, JKITI Mantra YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम DC motor का टॉपिक लेकर उपस्थित हुए हैं। इस वीडियो में हम DC motor का नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। DC motor क्या होती है, इसका कार्य सिद्धांत क्या होता है और DC motor क्या काम करती है, डिटेल से पढ़ने वाले हैं। ये हमारी इंट्रोडक्शन क्लास होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इसी प्रकार की वीडियोज यहाँ मिलती रहती है। आप सभी को पता है कि मशीन दो प्रकार की होती है, पहला होता है जनरेटर और दूसरी होती है मोटर। जनरेटर को हमने डिटेल से कम्प्लीटली पढ़ रखा है, प्लेलिस्ट में आपको वीडियोज मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं। दूसरा पार्ट है वो होता है मोटर। तो मोटर क्या होती है? वैद्युतिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली मशीन मोटर कहलाती है। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदलने वाली मशीन वो होती है मोटर। मोटर का काम होता है मैकेनिकल एनर्जी आउटपुट के रूप में देना। अब मोटर भी दो प्रकार की होती है, एक होती है DC motor और दूसरी होती है एसी मोटर। जब हम DC motor की बात करते हैं तो वह डीसी विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा बनाती है और एसी विद्युत ऊर्जा से मैकेनिकल एनर्जी बनाने वाली मशीन को हम एसी मोटर कहते हैं। तो DC motor की यही परिभाषा है कि डीसी वैद्युतिक ऊर्जा को या दिष्ट धारा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली मशीन DC motor कहलाती है। और DC motor किस सिद्धांत पर कार्य करती है उसके बारे में देख लेते हैं। कार्य सिद्धांत होता है विद्युत चुंबकीय खिंचाव का सिद्धांत। आपको पता है कि मोटर में हम इनपुट के रूप में वैद्युतिक ऊर्जा देते हैं और DC motor में हम डीसी ऊर्जा या डीसी वैद्युतिक ऊर्जा हम इनपुट के रूप में देते हैं। और जब आर्मेचर घूमता है चुंबकीय क्षेत्र में, तब उसका एक चुंबकीय क्षेत्र और उत्पन्न हो जाता है और इनके बीच जो खिंचाव होता है, इसी सिद्धांत पर DC motor आधारित होती है।
वहीं जब हम dc generator की बात करते हैं तो जनित्र होता है वह आधारित होता है फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर, और मोटर होती है वो विद्युत चुंबकीय खिंचाव के सिद्धांत पर आधारित होती है। जनरेटर फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित होता है। आपने पढ़ा है कि मोटर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित होती है, परंतु यह सिद्धांत क्या होता है? यह सिद्धांत है कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में अवस्थित विद्युत धारावाही चालक स्वयं का एक चुंबकीय क्षेत्र स्थापित कर लेता है। एक ही स्थान पर कार्यरत इन दो चुंबकीय क्षेत्रों की पारस्परिक प्रतिक्रिया के कारण चालक में टॉर्क उत्पन्न हो जाता है। तो जब चुंबकीय क्षेत्र में एक चालक को हम रखते हैं चुंबकीय क्षेत्र में, तो और जब उसे विद्युत धारा देते हैं तो इस चालक का स्वयं का एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। और ये दोनों चुंबकीय क्षेत्र यानी कि चालक का चुंबकीय क्षेत्र और मेन चुंबकीय क्षेत्र, इन दोनों में जो प्रतिक्रिया होती है उसे हम खिंचाव का या विद्युत चुंबकीय खिंचाव का सिद्धांत कहते हैं। और इसी खिंचाव के फलस्वरूप हमारा टॉर्क उत्पन्न होता है। तो dc generator में हमें ईएमएफ उत्पन्न होता है, वहीं dc motor में टॉर्क उत्पन्न होता है। फ्लेमिंग नाम का वैज्ञानिक था जिसने दो नियम दिए थे। पहला था फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम और दूसरा था फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। दो नियम थे। दाएं हाथ का नियम dc generator के लिए यूज किया जाता है, यानी कि dc generator में जो उत्पन्न ईएमएफ होता है उसकी दिशा ज्ञात करने के लिए हम दाएं हाथ यानी कि राइट हैंड रूल का प्रयोग करते हैं। वहीं बायां हाथ यानी कि left hand rule का प्रयोग हम dc motor में टॉर्क की दिशा या करंट की दिशा ज्ञात करने के लिए करते हैं। तो लेफ्ट हैंड रूल का प्रयोग किया जाता है dc motor में टॉर्क या करंट की दिशा ज्ञात करने के लिए। वहीं dc generator में हम ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए राइट हैंड रूल का प्रयोग करते हैं। तो उत्पन्न टॉर्क की दिशा ज्ञात करने के लिए हम फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम का प्रयोग करते हैं।
फ्लेमिंग के बाएं हाथ का रूल इस प्रकार है कि यदि आप अपने लेफ्ट हैंड में थंब, पहली अंगुली और दूसरी अंगुली दोनों तीनों के बीच यानी कि परस्पर यदि समकोण बनाते हैं, यानी कि तीनों के बीच समकोण बनाते हैं, इन दोनों के बीच 90 डिग्री और इन दोनों के बीच 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, तो आपका अंगूठा चालक के घूमने की दिशा को दर्शाता है। वहीं आपकी पहली अंगुली फील्ड या फ्लक्स की दिशा को दर्शाती है और जो आपकी मिडल फिंगर है वह करंट की दिशा को दर्शाती है यदि आप अपने बाएं हाथ को इस प्रकार की स्थिति में रखते हैं तो। फोर फिंगर है यानी कि पहली अंगुली यह फ्लक्स की दिशा को दर्शाती है, मिडल फिंगर है ये करंट की दिशा को दर्शाती है और अंगूठा ये आपके चालक के घूमने की दिशा को दर्शाता है। ये होता है left hand rule जो होता है मोटर के लिए। और यदि हम dc generator की बात करें तो जनरेटर में हमारे राइट हैंड रूल होता है, राइट हैंड रूल, और राइट हैंड रूल प्रयोग किया जाता है, उसमें थंब मोशन की दिशा को, फोर फिंगर फ्लक्स की दिशा को दर्शाती है, पर मिडल फिंगर होती है ये हमारे उत्पन्न ईएमएफ की दिशा को दर्शाने के लिए प्रयोग की जाती है। तो बस अंतर इतना है। क्वेश्चन यदि एग्जाम में पूछते हैं तो यही पूछते हैं कि मिडल फिंगर किस दिशा को दर्शाती है, मोटर में करंट को या टॉर्क को, जबकि जनरेटर में हम उत्पन्न ईएमएफ की दिशा को ही दर्शाते हैं। और वहीं यदि आपको दिशा बदलनी है, यानी कि घूमने की दिशा बदलनी है या फिर करंट की दिशा की, उत्पन्न करंट की दिशा बदलनी है, तो आप क्या करेंगे? तब आप मोशन यानी कि चालक के घूमने की दिशा या फिर फील्ड की दिशा, दोनों में से एक की दिशा को बदल सकते हैं। जैसे अभी इसकी दिशा यानी कि जो पहली अंगुली है, मैं अभी आपको फ्लक्स की दिशा को परिवर्तित करके बताता हूँ। फ्लक्स की दिशा अभी आप इस साइड है, यदि आप इसे इस तरफ कर देते हैं तो क्या होता है, तो आपकी इस तरह है, और यदि आप इस तरह करेंगे तो चालक यहीं घूमेगा, चालक की दिशा तो यहीं रहेगी, जबकि जो आपका ईएमएफ हुआ है वह बदल जाएगा, उसकी दिशा अंदर की तरफ चली जाएगी। आप प्रैक्टिकली करके देख सकते हैं अपने लेफ्ट हैंड से।
लेफ्ट हैंड को आप इस प्रकार से करें और प्रैक्टिकली करके देख सकते हैं कि आपके क्या बदलाव होंगे। अब इम्पोर्टेंट बात ये बता देता हूँ कि यदि आप फ्लक्स और आर्मेचर के घूमने की दिशा दोनों में से एक को बदलते हैं तो करंट की दिशा बदल जाएगी, जबकि आप दोनों को एक साथ बदल देते हैं यानी कि दोनों की दिशाओं में परिवर्तन कर देते हैं तो करंट की दिशा में कोई परिवर्तन नहीं होगा। नेक्स्ट टॉपिक है Back EMF. Back EMF होता क्या है? जब आप आर्मेचर को गति करवाते हैं तो आर्मेचर में चुंबकीय क्षेत्र में जब आर्मेचर को गति करवाते हैं तो उस आर्मेचर में ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है और वह उत्पन्न ईएमएफ आरोपित ईएमएफ के विरोध में विपरीत कार्य करता है और जो आर्मेचर का ईएमएफ उत्पन्न हुआ है, विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ है, वही विद्युत वाहक बल Back EMF कहलाता है। और Back EMF को हम काउंटर ईएमएफ के नाम से भी जानते हैं और यह फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम पर आधारित होता है। इसकी दिशा ज्ञात करनी है तो फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल ही प्रयोग करना होता है, जो हम dc generator में करते हैं। जनरेटर का राइट हैंड रूल ही प्रयोग करते हैं Back EMF की दिशा ज्ञात करने के लिए। अब Back EMF का एक ईएमएफ समीकरण होता है। ईएमएफ समीकरण क्या होता है? ये समीकरण है ईबी यानी कि Back EMF बराबर फाई ZN बटे 60 इंटू पी बटे ए। फाई होता है चुंबकीय फ्लक्स, Z होता है आर्मेचर चालक की संख्या, N होता है गति RPM में, P होता है पोल और A होता है आर्मेचर में समांतर रास्तों की संख्या, समांतर पथों की संख्या। अभी इस फॉर्मूले से दो फॉर्मूले और बनते हैं। यदि हमें ए का मान ज्ञात करना है यानी कि इस फॉर्मूले में ए की वैल्यू ज्ञात करनी है तो हम क्या करते हैं, ए डिपेंड करता है आपके आर्मेचर की वाइंडिंग पर। आर्मेचर वाइंडिंग किस प्रकार की है उसके आधार पर हम ए की वैल्यू रखते हैं। आर्मेचर वाइंडिंग दो प्रकार की होती है, पहली होती है लेप वाइंडिंग और दूसरी होती है वेव वाइंडिंग। लेप वाइंडिंग में ए बराबर पी होता है, ए बराबर पी होता है और वेव में ए बराबर 2 होता है। यदि हम लेप वाइंडिंग की बात करते हैं तो लेप वाइंडिंग के लिए फॉर्मूला बनेगा ए और पी यदि बराबर है तो इसकी जगह 1 आ जाएगा, तब आपका फॉर्मूला ये बनेगा फाई ZN बटे 60, पी और ए 1 होगा क्योंकि पी बराबर ए है यानी कि कट जाएगा, 1 बचेगा। तो ये है हमारा लेप वाइंडिंग के लिए फॉर्मूला। जब मैं वेव वाइंडिंग की बात करता हूँ तो उसके लिए फॉर्मूला बनता है, क्योंकि वेव वाइंडिंग में ए बराबर 2 है तो 2 60 से गुणा हो जाएगा, फाई ZN बट्टे 120 और P बचेगा ऊपर। तो इस प्रकार से आपका वेव वाइंडिंग के लिए फॉर्मूला ये रहेगा और लैप वाइंडिंग के लिए फॉर्मूला ये रहेगा। इस प्रकार से ये दो फॉर्मूले और बनते हैं। एग्जाम में ऑप्शन में कोई भी फॉर्मूला हो सकता है, आपको तीनों याद करने हैं। तो ये थे आज के इम्पोर्टेंट टॉपिक्स जो dc motor से लिए हैं, और कल हम dc motor के टाइप्स और उसके अभिलक्षण पढ़ेंगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको इसी प्रकार की वीडियो जहां मिलती रहती है।